क्या आपको पता है हमारी वर्ल्ड में 1893 से पहले वुमेंस के पास वोटिंग राइट ही नहीं था। सुनने में कितना अजीब लगता है ना, पर यही सच है। और जब बाद में वर्ल्ड के डिफरेंट कंट्रीज़ ने वुमेंस को वोटिंग राइट प्रोवाइड करना शुरू किया तो ये सब उस feminist movement का ही रिजल्ट था, जो कि हमें नाइनटीन सेंचुरी के बाद दिखाई देता है। Hello Friends, मैं हूं रश्मि और आप देख रहे हैं political science in 10 minutes. तो आज के वीडियो में हम यही डिस्कस करने वाले हैं कि feminism क्या है और feminist movement की शुरुआत कैसे होती है। तो आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को। ये कुछ मेरे बारे में ब्रीफ इन्फॉर्मेशन है। मैंने नेट और जे आर एफ क्वालिफाई किया है, साथ ही साथ अभी मैं जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी से पी एच डी कर रही हूँ। तो सबसे पहले हम समझते हैं what is feminism. Feminism एक सोशल, पॉलिटिकल और आइडियोलॉजिकल मूवमेंट है जिसकी शुरुआत हमें लेट नाइनटीन सेंचुरी में वेस्टर्न कंट्रीज़ में दिखाई देती है, जो वुमेन के साथ होने वाले अन्याय, सब्जुगेशन मीन्स दमन को क्रिटिसाइज़ करता है और सोसाइटी में उनके इक्वल स्टेटस की डिमांड करता है। Feminism वर्ड का फर्स्ट यूज़ तो नाइनटीन सेंचुरी में हो चुका था, जिसका फर्स्ट यूज़ चार्ल्स फोरियन ने किया था। लेकिन जब हम सेवनटीन एटीन सेंचुरी में देखते हैं तो हमें वहाँ पर इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन दिखाई देता है। इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के आने की वजह से जो वुमेन का पार्टिसिपेशन होता है वो पब्लिक एम्प्लॉयमेंट में बढ़ जाता है। तब जब वुमेन पब्लिकली सामने आती है ना, तब उनकी जो समस्याएं हैं, उनके जो इश्यूज़ हैं, वो सामने आने लगते हैं और इसी वजह से इस मूवमेंट का जन्म होता है जो कि इन सारे इश्यूज़ को पब्लिकली उठाता है। अगर हम feminism का कोर आइडिया देखें तो feminism का मानना है कि सोसाइटी में मेल और फीमेल के बीच बस एक ही अंतर होता है और वो अंतर होता है बायोलॉजिकल। मतलब हम इन दोनों के बायोलॉजिकल स्ट्रक्चर के आधार पर इन दोनों के बीच हम डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं और कोई भी दूसरा आधार इनके डिफ्रेंशिएशन का नहीं होता है, ना ही होना चाहिए। लेकिन हम सोसाइटी में इन दोनों के बीच एक और प्रकार का डिफ्रेंशिएशन देखते हैं जो कि सोशियो कल्चर आधार पर डिफ्रेंशिएट करता है इन दोनों के बीच में। अब इन सोशल सोशियो कल्चर डिफ्रेंशिएशन को मैं एग्जाम्पल से समझाती हूँ। ये जो सामाजिक और सांस्कृतिक आधार पर जो डिफ्रेंशिएशन होता है इन दोनों के बीच में, वो हमारे आ, सोच में आ चुका है, इससे हमें पता नहीं चल पाता। फॉर एग्जाम्पल, हमें ये अक्सर सुनने को मिल जाता है ना कि ये लड़की है तो ये काम, ये पर्टिकुलर काम नहीं कर सकती, या फिर ये लड़का है तो ये यही काम कर सकता है, ठीक है। तो ये जो भी हमें सुनने को मिलता है ये टोटली जेंडर डिफरेंस है जो सोशल कल्चर, सोशियो कल्चर आधार पर है, ठीक है, जो सोसाइटी के द्वारा ही क्रिएट किया गया है। और इन्हीं सब का जो विरोध है और इन्हीं सबको जो क्रिटिसाइज़ करता है कौन, feminism, जिसे हम आगे अच्छे से डिटेल में समझने वाले हैं। और यही जो फेमिन feminism है वो मॉडर्न पॉलिटिकल फिलोसफी का हिस्सा है, जिसमें हमें डिफरेंट स्कूल ऑफ थॉट्स भी देखने को मिलते हैं, जैसे कि लिबरल feminism, Marxist feminism, radical feminism, eco feminism और पोस्ट कॉलोनियल feminism. Feminism को समझने से पहले हम कुछ ऐसे कंसेप्ट्स को समझेंगे जिसे feminism को समझने से पहले जानना बहुत ज़रूरी है। तो आइए देखते हैं उन कॉन्सेप्ट्स को। तो सबसे पहले हम सेक्स और जेंडर के कॉन्सेप्ट को समझेंगे। यहाँ पे सेक्स और जेंडर दो अलग अलग कॉन्सेप्ट हैं। Sex means which refers biological difference between man and women, मतलब ये मेल और फीमेल के बीच में एक बायोलॉजिकल डिफरेंस क्रिएट करता है, ठीक है। और इस तरह हम देखते हैं कि ये जो नेचर के द्वारा बनाया गया है ये कैटेगरी, ताकि जो रिप्रोडक्शन रिप्रोडक्शन होता है उसको आगे बढ़ाया जा सके। और ये जो जो मेल और फीमेल का डिफरेंस है वो टोटली नेचुरल है, क्योंकि ये बर्थ से होता है, ठीक है। अब समझ आया आपको सेक्स का कॉन्सेप्ट, मतलब ये जो कॉन्सेप्ट है वो है नेचुरल, इस आधार पे ही हम डिफ्रेंशिएट करते हैं एक मेल और फीमेल को। वहीं दूसरा कॉन्सेप्ट आता है जेंडर, ठीक है। जेंडर जो है वो सोशो पॉलिटिकल या सोशो कल्चरल डिफरेंस क्रिएट करता है मेन और वुमेन के बीच। इस तरह हम जेंडर की भी दो कैटेगरी देखते हैं, पहला है मैस्कुलिन और दूसरा है फेमिनिन। इन दोनों के जो कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं ना, मतलब मैस्कुलिन के जो कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं और जो फेमिनिन के जो कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं वो सोशल नॉर्म्स या सोसाइटी के नॉर्म्स के द्वारा बने होते हैं, ठीक है। मतलब इनके जो कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं वो सोशली कंस्ट्रक्टेड होते हैं, ना कि नेचुरली। हम सेक्स के केस में ये देख रहे थे कि ये नेचुरली कंस्ट्रक्टेड है क्योंकि ये बायोलॉजिकल है, और जो जेंडर होता है वो सोशल सोशल सोशली कंस्ट्रक्टेड होता है। इसलिए इसको हम कहते हैं, इसमें स्टीरियोटाइप्स होते हैं कई तरह के। मैं एग्जाम्पल से समझाती हूँ जेंडर के कंसेप्ट को। जैसे कि हम बोलते हैं ना कि अरे लड़कियों की तरह मत रो, मतलब ये स्टीरियोटाइप बना दिया गया है कि लड़कियाँ रोती हैं, ठीक है। और इस तरह लड़कों को बोलते हैं कि लड़के स्ट्रांग होते हैं, इस तरह का कॉन्सेप्ट आता है ना। और अगर हम देखें तो कलर्स के बारे में भी बोलते हैं कि ये पिंक कलर है मतलब लड़कियों से बिलोंग कर रहा है, और ये ब्लू कलर है मतलब लड़कों से बिलोंग कर रहा है। इसका वास्तविकता से कोई संबंध नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ एक तरह का स्टीरियोटाइप है। वहीं एक और एग्जाम्पल देखते हैं कि हम बोलते हैं कि वुमेन है तो ये घर संभालेगी या हाउस वाइफ बनेगी या बच्चों को संभालेगी, और मेल है तो वो बाहर जाके काम करेगा, घर संभालेगा, पैसे कमा के लाएगा, ठीक है। ये सारी जो चीज़ है सिर्फ सोशल नॉर्म्स बने हुए हैं और हमारे माइंड पे इसको फिट कर दिया गया है। ऐसा कहीं भी नहीं है या ऐसा नेचुरली कहीं भी प्रूव नहीं है कि ये पर्टिकुलर काम लड़का ही करेगा या फिर ये पर्टिकुलर काम लड़की ही करेगी। इसलिए जेंडर का जो कॉन्सेप्ट है वो कहा जाता है कि ये सोशो कल्चर है, ठीक है। अब हम अपना अगला कॉन्सेप्ट पैट्रियार्की मीन्स पितृसत्ता को समझते हैं। पैट्रियार्की एक ऐसा सिस्टम है जो मेल डोमिनेटिंग सोसाइटी को डिनोट करता है।
जहाँ पर मेल का डोमिनेशन सोसाइटी के डिफरेंट एस्पेक्ट में होता है, जैसे कि पॉलिटिकल लीडरशिप में उसका डोमिनेशन होता है, सोशल प्रिविलेजेस में उसको, उसको डोमिने, उसका डोमिनेशन क्रिएट करने की कोशिश की जाती है, इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशन में उनका डोमिनेशन होता है, प्रॉपर्टी में होता है। तो बेसिकली हम पैट्रियार्की को एक ऐसे आइडिया के रूप में देखते हैं जो सोसाइटी के डोमिनेशन को जस्टिफाई करता है और कहता है कि सोसाइटी में इसलिए मेल का डोमिनेशन होना चाहिए क्योंकि यहाँ पर मेल और फीमेल के बीच डिफरेंसेस हैं जो खुद सोसाइटी ने ही क्रिएट किए हैं। हमने तो पहले ही पढ़ा था ना कि जेंडर क्या करता है, जेंडर के द्वारा हम सोशो कल्चरल डिफरेंस क्रिएट करते हैं, ठीक है। अब हम पैट्रियार्की को हम एग्जाम्पल से समझते हैं कि कैसे मेल का डोमिनेशन क्रिएट किया जाता है सोसाइटी में। जैसे कि इसके, इसके लिए क्या किया जाएगा, फीमेल को अब्यूज़ किया जाएगा, ठीक है, फिर फीमेल का ऑब्जेक्टिफिकेशन किया जाएगा और उसके लिए ऐसे ऐसे ब्यूटी, अनरियलिस्टिक ब्यूटी के स्टैंडर्ड भी तय कर दिए जाएंगे। और उसके बाद रेप कल्चर को भी बढ़ावा दिया जाएगा, मतलब ये दिखाने के लिए कि देखो मेल आपसे ज़्यादा ताकतवर हैं, उनके ऊपर फोर्स, उसके ऊपर पावर का यूज़ किया जाएगा। वहीं ऐसी ऐसी इंडस्ट्रीज़ खड़ा की जाएंगी जहाँ पे वुमेन काम नहीं कर सकती, ठीक है। और फिर जेंडर स्टीरियोटाइप किया, क्रिएट किया जाएगा। ये तो सबसे ईजी तरीका होता है ना, मतलब डोमिनेशन क्रिएट करने के लिए। अब ये जेंडर स्टीरियोटाइप क्या होता है, जैसे कि लड़कियाँ कमज़ोर होती हैं, लड़कियाँ रोती हैं, लड़कियाँ कोई पर्टिकुलर काम नहीं कर सकती, इस तरह का स्टीरियोटाइप किया, क्रिएट किया जाता है। वहीं अगर हम पहले के ज़माने में देखें तो अनइक्वल उन्हें पे किया जाता था, किसी भी काम के लिए उन्हें इक्वल पे नहीं दिया जाता था, ये शो करने के लिए कि आप कम कैपेबल हैं, ठीक है। तो हम देखते हैं कि पैट्रियार्की एक ऐसा आर्टिफिशियल एटमॉस्फेयर क्रिएट कर देता है जिसमें फीमेल को अपने आप ही सब्जुगेशन फील होने लगता है और मेल के, मेल को सारे प्रिविलेजेस दे दिए जाते हैं। और इस तरह फीमेल जो होती है ऐसी पैट्रियार्की सोसाइटी में, पैट्रियार्कियल सोसाइटी, सोसाइटी में अपने आप को आ, मेल से कम समझने लगती है। तो इस तरह हमने जाना कि feminism क्या है और किस तरह जेंडर, सेक्स और पैट्रियार्की का कॉन्सेप्ट feminism के साथ क्लोजली एसोसिएटेड है। और वो जो जेंडर का डिफरेंस है वही क्रिएट, जेंडर के डिफरेंस को किस लिए क्रिएट किया जाता है, ताकि पैट्रियार्की को बढ़ावा दिया जा सके। और feminism इस जेंडर डिफरेंस और पैट्रियार्की का ही विरोध करता है। अब इस स्लाइड में हम देखेंगे डिफरेंट वेव्स को, जिससे कि किस तरह हम देखेंगे कि किस तरह डिफरेंट फेजेस में feminism का डेवलपमेंट होता है। तो हम ये देखते हैं कि जो feminism का डेवलपमेंट हमें फोर फेजेस में दिखाई देता है। आगे की, आगे की स्लाइड में हम इन, इन फोर फेजेस को देखेंगे और इसके कैरेक्टरिस्टिक्स को भी देखेंगे। तो आइए हम देखते हैं फर्स्ट वेव ऑफ feminism को, जो हमें लेट नाइनटीथ सेंचुरी और अर्ली ट्वेंटियथ सेंचुरी में दिखाई देता है। और ये तब दिखाई देता है जब 1792 में मैरी वुल्स्टनक्राफ्ट की book a vindication of the right of women पब्लिश होती है। और ये वही बुक होती है जो feminist movement के डेवलपमेंट में एक माइलस्टोन होती है। वहीं इसमें दूसरा नाम आता है जे एस मिल का, जिसकी, जिनकी बुक आती है 1869 में और उस बुक का नाम होता है the sub the subjection of women. और ये तो दो बुक होती हैं, the vindication of right of the women और द सब्जेक्शन ऑफ वुमेन। ये दोनों बुक जो होती हैं वो feminism के अर्ली डेवलपमेंट में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। और अगर मैं फर्स्ट वेव ऑफ feminism के कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करूँ तो यह वुमेन के बेसिक पॉलिटिकल राइट की डिमांड करता है, ठीक है, जैसे कि वोटिंग राइट की डिमांड करता है, प्रॉपर्टी राइट की डिमांड डिमांड करता है, डिग्निटी ऑफ वुमेन की बात करता है, इक्वालिटी ऑफ वुमेन की बात करता है, ठीक है। और अगर हम फर्स्ट वेव ऑफ feminism का रिजल्ट देखें तो ओवर द टाइम हमें ये देखने को मिलता है कि बहुत सारे कंट्रीज़ ने वो feminism के डेवलपमेंट की वजह से वुमेन राइट दिया। जैसे कि न्यूजीलैंड ने 1893 में फर्स्ट टाइम वुमेन को वोटिंग राइट दिया, मतलब न्यूजीलैंड पहला कंट्री था जिसने वुमेन को वोटिंग राइट दिया। वहीं यूएसए में नाइनटीन ट्वेल्व, नाइनटीन ट्वेंटी में वुमेंस को वोटिंग राइट मिलता है, यूके में 1917 में मिलता है और फ्रांस में 1944 में मिलता है। तो इस तरह हमने फर्स्ट वेव ऑफ feminism को देखा। अ, मैं जो स्लाइड में आपको बुक्स के नाम बता रही हूँ या जिनका भी नाम ले रही हूँ और मैंने वोटिंग डे वोटिंग ईयर लिखा है, किस कंट्री में कब दिया, ये एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एग्ज़ाम में नेट वगैरह के एग्ज़ाम पेपर में ऐसे क्वेश्चन आ रहे हैं कि फर्स्ट वेव ऑफ feminism किस पे फोकस कर रहा था, ठीक है, या फिर मैरी वुल्स्टनक्राफ्ट की बुक का नाम क्या था, वो कब पब्लिश हुई थी। तो इस तरह के क्वेश्चन जनरली एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो आप इसको नोट कर सकते हैं। ये नेट के लिए तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर मैं सेकेंड वेव ऑफ feminism की बात करूँ तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट नाम आता है सिमोन दे बोआर का, जिनकी बुक पब्लिश होती है द सेकेंड सेक्स 1949 में, जो एक टोटली डिफरेंट पर्सपेक्टिव रखती है feminism के सामने। और इस तरह हम देखते हैं कि 1960s के डिकेड के बाद से feminism का सेकेंड वेव स्टार्ट हो जाता है, जो कि दो तीन डिकेड्स तक चलता है। इसमें बहुत सारे इश्यूज़ के ऊपर ध्यान केंद्रित किया जाता है, जैसे कि सेक्सुअलिटी जैसे कंसेप्ट आते हैं, फैमिली की बात होती है, डोमेस्टिक वायलेंस की बात होती है, रेप, मैरिटल रेप होते हैं, वो उस इशू को उठाया जाता है, ठीक है। उसके बाद एबॉर्शन की राइट की बात की जाती है और सोसाइटी में जितनी भी इनइक्वालिटीज़ थी उसको हटाने की बात की जाती है, चाहे वो सोशल इनइक्वालिटी हो, पॉलिटिकल इनइक्वालिटी हो, सारी इनइक्वालिटी को हटाने की बात होती है। वहीं फीमेल के लिए राइट टू एजुकेशन की बात होती है, equal position and equal pay की बात होती है, जो अब तक नहीं दिया जाता आ रहा था, ठीक है। उसके बाद सेकेंड वेव में ही हम देखते हैं कि जितने भी पैट्रियार्कल सोसाइटी थी, पैट्रियार्कल इंस्टीट्यूशंस थे, मेल मेल डोमिनेटिंग जितने भी सोसाइटी में इंस्टीट्यूशन हमें देखने को मिलते हैं, वो सब का क्रिटिसिज्म होता है।
और ऐसे सारे कल्चरल प्रैक्टिसेस को सोसाइटी से बाहर निकाल देने की बात की जाती है जो कि फीमेल को सब्जुगेट करते थे। ये सब हमें सेकेंड वेव ऑफ feminism में देखने को मिलता है। और हम इस तरह देखते हैं कि कई लॉ में चेंजेस लाने की भी बात होती है, चाहे वो डाइवर्स लॉ हो या कस्टडी लॉ हो। तो ये होता है, ये इस तरह हम देखते हैं कि इन डिफरेंट इश्यूज़ को हम सेकेंड वेव ऑफ feminism में डिस्कस करते हुए देखते हैं। अब आइए डिस्कस करते हैं थर्ड वेव ऑफ feminism को। तो अगर मैं थर्ड वेव ऑफ feminism की शुरुआत की बात करूं तो ये हमें नॉमी वोल्फ की राइटिंग्स के बाद से दिखाई देता है और इन्होंने अपनी एक बुक लिखी थी द ब्यूटी मिथ, नाइनटीन नाइन्टीज़ में ये पब्लिश हुई थी। उसके बाद से ये पूरा feminism का जो थर्ड वे है वो स्टार्ट, थर्ड वेव जो है वो स्टार्ट हो जाता है। ठीक है, इसमें क्या होता है कि ये जो है वो सेकेंड वेव ऑफ feminism के क्रिटिक के रूप में आता है। और क्योंकि जो सेकेंड वेव ऑफ feminism था वो फेमिनिटी की जो डेफिनेशन देता है वो बहुत ही ज़्यादा नैरो दे देता है। ठीक है, इसलिए ये जो थर्ड वेव है उसको क्रिटिसाइज़ करता है। और अगर मैं सेकेंड वेव ऑफ feminism की बात करूं तो ये upper middle class white women तक ही सीमित रहता है। Means second wave of feminism society के डिफरेंट सेक्शन ऑफ वुमेन के इश्यूज़ को डील नहीं कर रहा था, वो उनको नेग्लेक्ट कर दे रहा था, इसलिए थर्ड वेव ऑफ feminism आता है। और third wave of feminism different identity की बात करता है, मतलब वो डिफरेंट रेस की बात करता है, डिफरेंट एथनिसिटी की बात करता है, डिफरेंट क्लास की बात करता है, ब्लैक वुमेन की बात करता है, वाइट वुमेन की बात करता है, ठीक है, फिर रिच वुमेन की अलग से बात करता है, पुअर वुमेन की अलग से बात करता है। क्योंकि आज तक जितने भी फेमिनिस्ट थिंकर हुए, राइटर हुए, वो अभी तक feminism का ओवरऑल नज़रिए नज़रिए से देख रहे थे। लेकिन अगर हम feminism के ब्रॉड पर्सपेक्ट से देखें तो एक पुअर वुमेन के इश्यूज़ अलग होंगे और एक रिच वुमेन के अलग इशू होंगे, एक मिडिल क्लास वुमेन के इश्यूज़ अलग होंगे और एक लोअर क्लास वुमेन के इश्यूज़ अलग होंगे। तो ये इतने ब्रॉड लेवल पे जाके third wave of feminism deal करता है। थर्ड वेव ऑफ feminism में हमें ट्रांसजेंडर राइट की बात मिलती है, सेक्सुअल डाइवर्सिटी की बात करती है, लेस्बियन जैसा कंसेप्ट आता है, ठीक है, इको feminism आता है, पोस्ट मॉडर्न feminism आता है। तो इस तरह हम देखते हैं कि third way of third wave of feminism में जो feminism है वो काफ़ी ब्रॉड हो जाता है। अब हम फोर्थ वेव ऑफ feminism की बात करते हैं, जिसकी शुरुआत हमें अराउंड 2010 के बाद से दिखाई देता है। और अगर हम देखें तो हम अभी फोर्थ वेव ऑफ feminism में जी रहे हैं, जहाँ पर डिजिटल मीडिया का यूज़ करके feminist movement को बढ़ाने की बात होती है। मतलब डिजिटल मीडिया को feminism के प्लेटफॉर्म के रूप में प्रोजेक्ट किया जाता है और इस feminism को इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से भी डिफाइन किया जाता है।
क्योंकि इसमें feminism के चैलेंजेस को सोशली सबके सामने रखने के लिए डिफरेंट डिजिटल प्लेटफॉर्म का सहारा लिया जाता है, जैसे कि फेसबुक हो गया, ट्विटर हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, यूट्यूब हो गया, ब्लॉग हो गया। ये सब के द्वारा क्या करती हैं वुमेंस अपने बातों को रखती हैं, अपने प्रॉब्लम्स को सामने रखती हैं, ठीक है। आप इसको एग्जाम्पल से भी समझ सकते हैं, जैसे कि मी टू मूवमेंट हुआ, येस ऑल मूवमेंट हुआ, ठीक है, और ब्रिंग आउट गर्ल वाला कैंपेन भी चला था। और हम ये देखते हैं स्लट वॉक करके भी एक कैंपेन चला था, जिसको मैं अभी ब्रीफ में समझाऊंगी क्या क्या था इसमें। अगर मैं मी टू मूवमेंट की बात करूँ तो ये तो बहुत फेमस रहा, इंडिया में भी ये चला है, जिसमें लोकल, नेशनल, इंटरनेशनल नेम्स ने सेक्सुअल अब्यूज़ और सेक्सुअल हैरेसमेंट के खिलाफ खुलकर सोशल मीडिया में बोला, ठीक है। और ये feminism का एक न्यू मूवमेंट बन गया, क्योंकि इसमें जो एलिगेशन लगाया गया था जिन लोगों पर भी, वो कहीं ना कहीं सोसाइटी के पावरफुल मैन रहे हैं या फिर प्रोमिनेंट पर्सनालिटी रहे हैं। तो ये शो कर रहा था कि ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में भी कहीं ना कहीं जो पावर और पोजीशन वाले जो मेंस थे वो कहीं ना कहीं वुमेंस पर डोमिनेशन क्रिएट कर रहे थे। वहीं अगर मैं येस ऑल मूवमेंट की बात करूं तो इसमें ट्विटर हैशटैग कैंपेन चलाया जा रहा था, जिसमें वुमेंस जो थी वो अपने ट्विटर हैंडल के थ्रू सामने आ रही थी और के खिलाफ पब्लिक प्लेटफॉर्म में बोल रही थी। वहीं अगला मूवमेंट आता है स्लट वॉक मूवमेंट। ये क्या था? ये एक ट्रांसनेशनल मूवमेंट था जिसने rape culture, victim blaming, victim blaming, slut shaming के अगेंस्ट वाइड कैंपेन चलाया था। और इसने इस चीज़ का भी विरोध किया था जिसमें विक्टिम के ड्रेसिंग सेंस को रेप के लिए ब्लेम किया जा रहा था। तो इस तरह हम देखते हैं कि फोर्थ वे ऑफ feminism जो था वो टोटली हमें डिजिटल मीडिया में देखने को मिलता है। लोग खुलकर सामने आते हैं और इस तरह पूरा वर्ल्ड वाइड मूवमेंट चला दिया जाता है। तो इस तरह आज हमने देखा कि feminism क्या है, सेक्स और जेंडर के बीच क्या डिफरेंस होता है और ये किस तरह जेंडर पैट्रियार्की को और किस तरह मजबूत करता है और किस तरह feminism इस पैट्रियार्की का विरोध करता है। और हमने ये भी देखा कि कितने डिफरेंट वेव्स हुए feminism के और feminism का किस तरह डेवलपमेंट हुआ। आगे ये मेरे वीडियो का पहला पार्ट था। इसके अगले पार्ट में हम feminism के टाइप्स को डिस्कस करने वाले हैं, जिसे समझने के बाद feminism से रिलेटेड आपके सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे। साथ ही साथ मैं ये बता दूं, मैंने इस इस स्लाइड्स में जितने भी बुक्स के नाम यूज़ किए हैं या कॉन्सेप्ट्स यूज़ किए हैं, वो उसमें से दो चार सवाल अक्सर पूछे ही जाते हैं, चाहे नेट हो, UPSC हो या पीएचडी का एंट्रेंस एग्ज़ाम हो। तो आपको मैं यही सजेस्ट करूँगी कि वीडियो का दोनों पार्ट देखिए और ज़रूरत पड़ने पर नोट्स भी बना लीजिए।